स्वस्थ सिद्धान्त प्रसारण में आपका स्वागत है परमेश्वर की स्थूती हो कि इस बाइबल अध्यन माला में हम लगातार अपने जीवन में सुधारने वाली शिक्षा को गराण कर पा रहे हैं बीते नौ सप्ताह से हमारे मनन का विशे है योजना बनाना प्लानिंग पवित्र शास्त्र से हमने बहुत सारे उधारन और पाठांशों को दे दे करके यह समझाया है कि योजना बनाना या निर्णे लेना कितना जरूरी है और यह हमारे जीवन पर किस तरीके से असर करता है यदि हमने कोई गलत निर्णे ले लिया है तो हम पर भी असर करता है और हम से जुड़े लोगों से भी असर करता है हमारे गलत निर्णे हमारे पृत्वी पर के छोटे से जीवन पर हम पर दुश परिनाम तो लाते ही है इसके साथ साथ हमारी नियती भी यही तै करते हैं अब तक हम लोगों ने इस विशे पर नौ पार्ट सीख चुके हैं Up till now we have studied 9 lessons on how not to plan They are Listen number one, do not ignore the general Bible teaching पहला पार्ट जो हमने सीखा था वो था कि Bible की सामान्य शिक्षा की उपेक्षा न करें परमेश्वर हमें कभी भी पवित्र शास्त्र Bible में दी हुई और सिखाई हुई बातों के विपरीत और कोई नई बात नहीं करेगा Lesson number two, do not pray just for God's endorsement to your plan परमेश्वर से प्रार्थना केवल इसलिए न करें कि आपकी बनाई हुई योजनाओं को परमेश्वर से आपको समर्थन मिल जाए हमें अपनी इच्छाओं को परमेश्वर की वेदी पर चड़ा देना चाहिए और केवल उसी की सिद्ध इच्छा को डूंडना चाहिए Lesson number three, do not be like the horse or the donkey तीसरा पार्ट जो हमने सीखा वो था कि घोड़े या गधे की तरह न बने परमेश्वर हमें बड़े सरल और नम्र तरीके से मार्ग दर्शन देना चाहता है वो हमें लगां के द्वारा दिशा निर्देश नहीं देना चाहता और ना ही हम पर चड़ी का उप्योग करना चाहता है पर बहुत जरूरी है कि हम उसकी धीमी सी आवास की और ध्यान दे Lesson number four, do not depend on your strength or your substances चौथा पार्ट जो हमने सीखा वो था अपनी सामर्थ अथवा अपनी उपलब्धियों पर निर्भरना रहे परमेश्वर हमें भरने से पहले हमें खाली कर देता है और संसार की ओर जो लोग आकरशित हो जाते हैं या यो कहिए परमेश्वर से हटाके अपना ध्यान संसार की ओर कर लेते हैं फिर उन लोगों को परमेश्वर की इच्छा खोजने में या परमेश्वर की योजना को ढूणने में बड़ी रुकावट होती है, मुश्किल होती है लेसन नम्बो फाइब, डू नॉट वेट फॉर आल क्वेस्टिन्स तू बी आंसर्ड पांचवा पार्ट जो हमने सीखा वो था, सभी प्रश्णों के उत्तर मिलने तक रुके न रहें परमेश्वर हमें केवल एक कमपास देता है, जो दिशा बोध निर्देश करता है, एक ऐसा यंत्र जिससे दिशा पता लगती है वास्तव में परमेश्वर किसी के भी जीवन का ब्लूप्रिंट नहीं देता परमेश्वर का जो तरीका है, वो ये है कि एक समय पर एक कदम और जब हम वो कदम बढ़ा लेते हैं, तब फिर दूसरा कदम योजना कैसे न बनाए, इसके अंतरगत छट्वा पाठ था कि बंद दर्वाजों का तिरसकार न करें परमेश्वर केवल द्वार हमारे लिए खोलता ही नहीं, पर कभी कभी हमारे लिए द्वार बंद भी कर देता है हमने ये भी देखा कि अगर द्वार खुला है तो ये अपने आप में सबूत नहीं है कि इस दर्वाजे से होकर के जाएंगे तो सब अच्छा-च्छा मिलेगा और इस मार्ग में कोई मुसीबत नहीं होगी लेसन नमल सेवन, डू नाट ओवर कंसल्ट पीपल सात्मा पार्ट जो हमने सीखा वो था लोगों से अत्या अधिक परामर्शना लें बहुत अधिक सला लेने से हम लोगों को कन्फ्यूजन हो सकता है, भ्रांती उत्पन हो सकती है कभी-कभी परमेश्वर की इच्छा पूरी करने में हमारे करीबी मित्र और कभी-कभी तो हमारे परिवार के जन भी कारण बन सकते हैं लेसन नमल एट, डू नाट बाइपास कॉमन सेंस, व्यवहारिक बुद्धी की उपेक्षा न करें जब हम परमेश्वर को हमारा संपूर्ण समर्पन करते हैं, तब परमेश्वर हमारे मन को नया कर देता है और जब हमारा मन नया हो जाता है तो परमेश्वर हमारी सहायता करता है कि हम अपनी उस बुद्धी से निर्णे ले अपनी बुद्धी को हरकत में ला करके सही और गलत की पहचान करें और आगे बढ़ें लास्ट वीक वी हैद स्टडीड लेसन नमबर नाइन पिछले सब्ता हम लोगों ने नौवा पार्ट सीखा था और देट वाज डू नौट एक्सपेक्ट अ स्मूथ पैसेज नौवा पार्ट था कि सरल मार्ग से बच निकलने की अपेक्षा न रखें सफर का शांती पूर्ण अंत अवश्य होगा परंतु हमने यह देखा कि मसी की आग्या मान करके जब हम अपने यात्रा पर निकलेंगे तो हमें बहुत सारी कठिनाईयों का और तूफानों का सामना करना पड़ेगा तोड़े वी आ गुएंग टू कंक्लूड दे सीरीज ओन प्लैनिंग बाइ लेसन नमबर टेन आज हम लोग योजना बनाने की इस बाइबल अध्यन श्रंखला को दसवे पाट से समाप्त करने जा रहे हैं लेसन नमबर टेन ओन हाव नौट टू प्लैन डू नौट डिपेंड ओन पास्ट गाइडन्स योजना कैसे न बनाए पाट क्रमांग दस बीते मार्ग दर्शन पर निर्भर न रहें आई रिपीट हाव नौट टू प्लैन लेसन नमबर टेन डू नौट डिपेंड ओन पास्ट गाइडन्स योजना कैसे न बनाए दसवाँ पाट बीते मार्ग दर्शन पर निर्भर न रहें परमेश्वर का मार्ग दर्शन सही और सिद्ध रहता है परंतु समय के बदलते परमेश्वर अपनी सला को या अपने निर्देशों को भी अपने लोगों के लिए बदलता रहता है उधारण के लिए मैं आपको दाउत के जीवन की एक घटना बताना चाहता हूँ उसके लिए आप पुराने नियम में दूसरा शमुलेल की पुस्तक और उसके पांचवे अध्याय को खोलिए और यहाँ पर आप देखेंगे कि दाउद राजा जिसने अपने जीवन में बहुत सारे युद्ध किये वो पलिष्टियों का सामना करने जा रहा है और इसलिए कि दाउद हमेशा परमेश्वर से पूछा करता था उसके जीवन की एक एक दिन की बाते परमेश्वर के सामने रहती थी वो इस युद्ध पर जाने से पहले भी परमेश्वर से बात कर रहा है प्रार्थना कर रहा है तब दाउद ने यहुवा से पूछा क्या मैं पलिष्टियों पर चढ़ाई करूँ युद्ध करने के लिए भी परमेश्वर से पूछ रहा है क्या तू उन्हें मेरे हाथ में कर देगा यहुवा ने दाउद से कहा चढ़ाई कर क्योंकि मैं निश्चे पलिष्टियों को तेरे हाथ कर दूँगा और देखिए यह युद्ध होता है और परमेश्वर अपने वाइदे के अनुसार दाउद की साहता करता है कुछ समय के पश्चात इसी अध्याय में तीन वचन आगे चलिए 22 ने वचन में लिखा है फिर दूसरी बार कुछ समय के अंतर पर पलिष्टियों ने फिर चढ़ाई करके रपाईम नामक तराई में फैल गए एक बार फिर से पलिष्टियों ने घेर लिया पहली बार हार गए थे अपकी बार दुगनी ताकत लेकर के आये होंगे और सोचे होंगे अपकी बार हम दाउद से लड़ेंगे और जीतेंगे जब दाउद ने देखा कि दुश्मनों ने घेरा है तब दाउद ने यहोवा से पूछा हमेशा पूछा ऐसा नहीं है कि दाउद ने सोचा होगा पलिष्टी तबी भी तो आए थे परमेश्वर से तो मैंने पूछ लिया था लड़ाई करूं क्या परमेश्वर ने कहा था हाँ तू बढ़ जा आगे मैं तिरी साहता करूंगा दाउद ने अपकी बार फिर एक बार परामर्श लिया परमेश्वर से फिर एक बार सला लिया और उसने पूछा कि क्या मैं उन पर चड़ाई करूं और तब परमेश्वर ने उसको उत्तर दिया चड़ाई ना कर उनके पीछे से घूम कर तूत वरिक्षों के सामने से उन पर चापा मार परिस्थितियां बिलकुल सरीखी हैं दाउद यहां है पलिष्टिवा हैं दूसरी परिस्थिति में अब देखते हैं फिर से दाउद है और पलिष्टि हैं दोनों परिस्थितियों में युद्ध होने वाला है लेकिन परमेश्वर ने अलग-अलग समय पर एक ही व परंतु प्रती दिन परमेश्वर के सम्मोख जाना है बिलकुल वैसे जैसे दाउद परमेश्वर से हर बार एक ताजी सलह मांगा करता था हम भी परमेश्वर के सम्मोख प्रती दिन ऐसा ही मांगा करें और यही कारण है कि प्रेरितों के काम में आप तेरवे अध्याय में He was a man after God's own heart. और अपने जीवन काल में छटी से वचन में लिखा है वो परमेशवर की इच्छा के अनूसार चलने वाला मनुश्य बना. यही बात और यही नाम हमें भी मिल जाए तो कितना अच्छा कि हम परमेश्वर की च्छकेनुसार चलने वाले लोग हैं पर उसके लिए हमको प्रती दिन चाहे परिस्थिती वैसी ही क्यों ना हो लेकिन पिछले मार्व दर्शन पर निर्भर रहकर नहीं परंतु पर मेश्वर की ताजी सलाहा लेने के लिए हमको आगे बढ़ना चाहिए एक और उत्कृष्ट उधारन मैं आपको पुराने नियम में से देना चाहता हूँ और ये हमको मिलता है उत्पत्ती की पुस्तक में और वेक्ती का नाम है हाजिरा आप जानते हैं हाजिरा कौन है अबराम के घर में ये एक दासी थी और उस समय हलत ऐसी थी कि अबराम की कोई संतान नहीं थी और सारे ने जो उसकी पत्नी थी उसको अपनी दासी दे दी और अबराम के द्वारा हाजीरा गर्बती होती है और जब वो गर्बती हो जाती है तो संभवता वो थोड़ी सी घमंडी हो गई होगी यहाँ बात सारे को अच्छी नहीं लगी और सारे उसको दुख देने लगी इस दुख के कारण हाजिरा परिशान हो गई और एक दिन वो वहाँ से भाग जाती है लिखा है छटवे बच्चन में तब सारे उसको दुख देने लगी और हाजिरा उसके सामने से भाग गई तब यहवा के दूट ने हाजिरा को जंगल में शूर के मार्ग पर जल के एक सोते के पास पाकर के कहा देखे परमेशर क्या कह रहा है हे सारे की दासी हाजिरा तू कहां से आती है और कहां को जाती है हाजिरा ने कहा मैं अपनी स्वामीनी सारे के सामने से भाग आई हूँ यहुआ के दूत ने उससे कहा अपनी स्वामीनी के पास लोट जा और उसके वश में रहे परमेश्वर हाजिरा को अपने दूत के द्वारा ये सला दे रहा है परिस्थिती क्या है कि हाजिरा को उसकी मालकिन सारे सता रही है और वो वहाँ से भाग गई है लेकिन पर्मेश्वर कह रहा है तू वापस चले जा अब देखिए कुछ समय के बाद में इसी हाजिरा के साथ में कैसी घटना घटती है उत्पत्ती के 21 अध्याय में यहाँ ऐसी परिस्थिती है जहां पर हाजिरा को पुत्र हो चुका है इश्माइल उसका नाम है और उसके बाद में हम देखते हैं कि इस हाग का भी जन्म होता है लेकिन इश्माइल जो थोड़ा बड़ा है एक दिन कुछ चिड़ा रहा था और ये बात सारे को अच्छी नहीं लगी और वो गुसा हो गई और वो अबराम के पास जाकर के कहती है इस दासी को उसके पुत्र के साहित निकाल दे अबराम को ये बात अच्छी नहीं लगी और वो परिशान हो गया कि एक जवान लड़का है मैं कैसे भेजू ये धनुधारी भी है बहुत अच्छा है लेकिन अपने मन में उसके दूंद चल रहा था लेकिन देखिए परमेश्वर अबराम से क्या कहता है उस लड़के और अपने दासी के कारण तुझे बुरा न लगे जो बात सारा तुझसे कहे उसे मान ले और फिर ऐसा होता है कि अबराम अपने दासी हाजिरा को और इश्माईल को जंगल की और भेज देता है परिस्थिती वही थी सताई जा रही थी अभी भी सताई जा रही है निकलना था जब खुद हो करके निकली तो परमेश्वर ने उसको वापस घर बेज दिया और जब घर में आकर के भी है तो परमेश्वर उसको वहां से निकल वा रहा है परमेश्वर हमको अलग-अलग समय पे अलग-अलग तरीके से मार्गदर्शन देता है अभी हमने जो देखा वहाँ पर एक-एक विक्ति को मार्गदर्शन देने की बात थी लेकिन बाइबल में हम ये भी पाते हैं कि परमेश्वर ने अपनी प्रजा को एक समुआ को एक बड़ी संख्या के लोगों को भी अलग-अलग समय पर अलग-अलग तरीके से मार्गदर्शन दिया है निर्गमन की पुस्तक में आई और उसके चालीस में अध्याय में और उसके अरतीस में बच्चन को आपको पढ़कर के सुना रहा हूँ इसराइल के घराने की सारी यात्रा में चालीस साल की यात्रा की है उन्होंने मिसर से निकल करके कनान को जा रहा है चालीस साल दिन को तो यहवा का बादल निवास पर और रात को उसी बादल में आग उन सभों को दिखाई दिया करती थी परमेश्वर ने अपने लोगों को बड़े अद्भुत रीती से लेकर के चला उनकी अगवाई किया उनके संग संग रहा बाइबल के एतिये दिन में भी रहा रात में भी रहा बादल का खंबा बन करके रहा और आग का खंबा बन करके रहा दिन के समय में बादल का खंबा बन करके उनको चाया देता रहा और रात के समय उस अंधेरे को चीरने वाले आग का खंबा बन करके उजाला देता रहा और गर्मी देता रहा उनको सुरक्षित रखता रहा उनके साथ चलता रहा ये परमेश्वर का भिन्न तरीके से मार्ग दर्शन करना हुआ अब देखिए जब ये लोग अपने चालीस वर्ष का सफर तै करके कनान में पहुँचते हैं तब ये खंबा नजर नहीं आएगा वो बादल का खंबा अब कनान में नहीं आरा वो आग का खंबा कनान में उनके साथ में नहीं जारा लेकिन परमेश्वर अपने मार्ग दर्शन को बदल रहा है यहोश्व को अब कमान मिल गई मुसा के बाद और साथी साथ उसे एक आग्या भी मिल गई यहोशु की पहले अध्याय और आठवे वचन में लिखा है कि मुसा ने यहोशु से कहा कि व्यवस्था की यह पुस्तक तेरे चित से उतरने न पाए और रात दिन तू इसी पर मनन करते रहना कि जो कुछ उसमें लिखा है उसके अनुसार करने की चौकसी करना रात और दिन 40 साल तक परमेश्वर खंबा बन करके बादल का खंबा और आग का खंबा बन करके रात दिन साथ रहा अब परमेश्वर कह रहा है मैं रात दिन तुम्हारे साथ नहीं अब तुम मेरे साथ रात और दिन रहो और मैं तुमको ये विवस्था की पुस्तक दे रहा हूँ और इसी में दिन रात ध्यान लगाए रखना और अगर तु ऐसे करने की चौकसी करेगा तो जैसे चाली साल मैं तुम लोगों को जिताते हुए लाया हूँ युद्धों में विजय करते लाया वैसे ही आगे भी तेरे हरे काम में तु सफल होगा और प्रभावशाली होगा कैसे रात दिन इसी पर मनन करते रहना है। बिल्कुल ऐसा ही हमारे मसी जीवन में होना चाहिए प्रियोंग। परमेश्वर के वचनों से लिप्त रहे और परमेश्वर के वचनों से सला लेते रहे परमेश्वर की परमेश्वर का साथ रात और दिन हमारे साथ रहेगा वो हमारे कामों में हमको आज भी सफलता देगा आज भी हमको प्रभावशाली बनाएगा आरम में परमेश्वर का आत्मा हमारी सहायता करता है इन चोटी-चोटी बातों को देखने के लिए समझने के लिए और जब हम परिपक्व होने लगते हैं तो परमेश्वर अपने मार्गदर्शन के लिए चाहता है कि वेवस्था की पुस्तक में से खोज-खोज करके पढ़ो ढून-ढून करके पढ़ो बलकि खोद-खोद करके निकालो क्योंकि अद्भुत और बहुमुल्य पत्थरों की मानों खान है ये और बहुमल्य बातें इसमें से ढूंड ढूंड करके निकालो और उससे अपने आपके आत्मिक जीवन को सजालो आरम के वर्षों में हम प्राप्त आशीशों से आनंदित होते थे मैं आपको इसके लिए पहला यहनना लेकर के चलता हूँ पहला यहनना और उसके दूसरे अध्या है और उसके बारवे वच्चं से आगे जब आप देखोगे तो एक शिशू दिखेगा एक बालक दिखेगा एक लड़का दिखेगा एक जवान दिखेगा और पितरों के उमर का कोई दिखेगा और यह करम याद रखिये कि किस प्रकार से परमेश्वर हमें देख रहा है हे बालकों मैं तुम्हें इसलिए लिखता हूँ क्यूंकि उसके नाम से तुम्हारे पापक्षमा हुए मसीही जीवन में हमारी जो शुरुवात हुई वो पाप के एक शमा होने के कारण हुई हम बालक है और आनंदित हो गए जब हमें पापों की शमा मिल गई हम परमेश्वर पिता को उसके लिए बहुत धन्यवाद देते तो एक आनंदित रहने का समय हुआ अब धीरे दीरे आगे बढ़ते हैं हे लड़कों, तुम पिता को जान गए हो इसलिए मैं तुमको लिखता हूँ तो जैसे-जैसे हम वच्चन में बढ़ने लग रहे हैं परमेश्वर के वच्चनों में से पिता की ज्यान होने लगी है हम प्रभू को और जानने लगे हैं हम रुके नहीं आगे बढ़ रहे हैं हे जवानों मैं तुमें इसलिए लिखता हूँ क्योंकि तुम बलवन्त हो जवानों के लिए कहता है तुम बलवन्त हो बलवन्त का मतलब है कार्य करने के लिए तैयार हमें केवल बैठे नहीं रहना है हमें केवल शिशु नहीं रहना है बच्चे नहीं रहना है परन्तु वच्छन को पढ़ पढ़ करके परमेश्वर के ग्यान में पढ़ करके परमेश्वर की सामर्थ में हो करके बलवन्त हो करके अब परमेश्वर के कारियों में लग जाना है पहिचान होती है, तब परमेश्वर हमारे जीवन में बहुत सारी पाबंदियां भी ले करके आता है, बहुत सारे नियमों को बताता है, मैं एक उधारन आपको पतरस के जीवन से देना चाहूंगा, पतरस के जीवन को हम यहना के 21 में अध्याय के 18 में वच्चन में देखिए, बड़ा सुन्दर चितरन है, मैं तुझसे सच-सच कहता हूं, येशु कह रहे हैं शिमान पतरस को, जब तू जवान था, तो अपनी कमर बांद कर जहां चाहता था, वहां फिरता था, तेरे जवानी में तेरी समझ के अनुसार, तू अपने आपको कस करके दोड़ जाता था परंतु जब तू बूढ़ा होगा, तो अपने हाथ पहलाएगा, और दूसरा तेरी कमर बांद कर, जहां तू न चाहेगा, वहां तुझे ले जाएगा, तो हम देखते हैं, कि धीरे धीरे जीवन जैसे जैसे वचनों में आगे मजबूती से बढ़ रहा है, परमेश्वर हम उनको अपनी परिपकोता में बढ़ाता है, नियमों में बढ़ाता है, फिर उसके कटिन मारवों में ले चलता है, फिर काटों पे चलाता है, फिर कलेश की तरफ लेकर के चलता है, और फिर मृत्यू के द्वार के द्वारा अपने अनंत में लेकर के आता है, और इन सब में वो हमारी अगवाई भी करता है और उसने अपने जीवन के द्वारा हमारे लिए यही उधारन भी पेश किया है आरंग के वर्षों में यहने मसी जीवन की हमारी जब शुरुआत हुई वो हमें बताता है यह करना है यह करना है यह करना है लेकिन जब हम परिपक्वता के जीव रखते हैं विवेक रखते हैं तब वो हमें चुनाव करने देता है वो हमारे इच्छा के अनुसार क्यूंकि वो जानता है कि हम सही निर्णे लेने वाले हैं परमेश्वर ऐसे समय में हमको छोड़ता भी है इस सच्चाई का एक पहलू याद रखिए कि परमेश्वर का मार्ग दर्शन हमें जो प्राप्त होता है वो उसी अनुपात में होता है कि जितना प्रकाश हमने परमेश्वर से पाया है इसका उधारन मैं देना चाहूंगा प्रेरितों के काम के 17 में अध्याय और 30 वचन में परमेश्वर ने अज्यानता के समयों पर ध्यान नहीं दिया पर हर जगा सब मनुष्यों को मन फिराने की आग्या देता है आरंब में चुटपन में चलता था लेकिन अब जब हम जानते हैं इन बातों को तो वो करने नहीं देगा परमेश्वर की आग्या हमें समाले रखेगे और वो जो भटकते हैं उनको मन फिराने के लिए भी कह रहा है परमेश्वर इस तरीके से अलग अलग समय पर अलग अलग तरीके से मार्ग दर्शन करता है मैं आपको इब्रानियों की पुस्तक और उसके पहले अभ्याय के पहले दो वचन भी बताना चाहूंगा पूर्व युग में परमेश्वर ने बाब दादों से थोड़ा थोड़ा करके और भाती भाती से भविश्य वक्ताओं के द्वारा बातें की पहले परमेश्वर के बात करने का तरीका अलग था वो थोड़ा थोड़ा बोलता था भाती भाती से बोलता था और भविश्य दुक्ताओं के द्वारा बाते करता था लेकिन अब बदल गया इन अंतिम दिनों में हम से पुत्र के द्वारा बाते करता है जिसे उसने सारी वस्तुओं का वारिस ठहरा दिया और उसी के द्वारा उसने सारी सुष्टी की रचना भी की है परमेश्वर अपने मार्ग दर्शन के तरीकों को बदलता है पूर्वयुग में अलग तरीके से कर रहा था अब वो अलग तरीके से करता है हमेशा ही परमेश्वर की अगुवाई के साथ एक ज्यान एक शिक्षन की बाद भी आगे आती है आप भजन संहिता और उसके 32 में अध्याय के आठवे बचन को देखें वो कहता है मैं तुझे बुद्धी दूँगा और जिस मार्ग में तुझे चलना होगा उसमें तेरी अगुवाई करूँगा मैं तुझ पर अपनी आख लगा करके तुझको सम्मती दिया करूँगा तू चाहे जिस दिन में जा रहा है, तू चाहे रात के अंधेरे में जा रहा है, तू जहां जा रहा है, तू पहाडों पर है, तो मैं वहाँ पर तुझको सम्मती दूँगा, तू तराई में चल रहा है, मैं तुझको सम्मती दूँगा, मैं तुझको सला दूँगा, जब परिस्थिती अलग अलग रहे तो भी सला देगा परिस्थिती एक समान भी रहे तो भी मेरी दायत्व है कि मैं जा के परमेश्वर से मांगूं कि प्रभु बता कि इस समय तु क्या सला देता है और जब हम परमेश्वर के सम्मू कैसे आते हैं तो परमेश्वर हमें एक एक पाट सुनाता है एक के बाद एक पाट देता है एक सबक के बाद में दूसरा सबक देता है और इस प्रकार से हम मसी जीवन में लगातार उसकी अगवाई को पाकर के बढ़ते जाते हैं जिस प्रकार से एक दिन में 24 घंटे होते हैं और प शबुबघेशक के तीसरे अध्याय से बताऊंगा, वहाँ पर लिखा है, हर बात का एक समय होता है, प्रत एक काम का, जो आकाश के नीचे होता है, आपको समय मिलेगा तो आप इस तीसरे अध्याय के प्रारम भीकात वचनों को देखिएगा, जनम का समय, मरने का समय, बोने का समय कटाई का समय घात करने का चंगा करने का धा देने का बनाने का हसने का रोने का एक लंबी सूची है और इन सारे वचनों का जो समापन है वो ग्यार्मे वचन में मिलता है परमेश्वर ने सब कुछ ऐसा बनाया कि अपने अपने समय पर वे सुन्दर होते हैं परमेश्वर ह में अद्बुतरीती से अगुआई करता है सेवकाई के विशय में भी दो शब्द कहना चाहूंगा कि जब अपने शिशों को उसने सेवा करने के लिए भेजा था तो जब यहुदियों के बीच में भेशता है अपने प्रजा के के सात्य वच्चन में हम पाते हैं कि मिश्णरियों ने कभी भी अन्य जातियों से कुछ नहीं लिया परमेश्वर एक ही परिस्तिती में दो वेक्तियों को अलग-अलग तरीके से भी मार्दर्शन कर सकता है हाउ नौट टू प्लान योजना कैसे न बनाएं डू नौट डिपेंड अन पास्ट गाइडन्स बीते मार्दर्शनों पर निर्भर न रहें परमेश्वर पिता आप सबों को आशीश दे कर दो आप सकता है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो